भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता राकेश त्रिपाठी इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं। राकेश जी, अखिलेश यादव का ये बयान है कि उन्हें ईवीएम पर ना तो पहले भरोसा था और ना आज भरोसा है। वो ये भी कह रहे हैं कि यूपी में अगर वो 80 सीट भी जीत जाएँगे तब भी ईवीएम पर भरोसा नहीं होगा। तो ये भरोसा ना होने की वजह समझ पा रहे हैं आप?
देखिए, जिस ईवीएम से वो स्वयं आज उत्तर प्रदेश में बड़ी संख्या में सीटें जीते हैं, उसके बाद भी ईवीएम पर भरोसा न होने की बात कर रहे हैं। पूरा मामला सुप्रीम कोर्ट तक जा चुका। सुप्रीम कोर्ट के सामने Election कमीशन ने इस बात के लिए चैलेंज किया कि आकर के ईवीएम की टेम्परिंग करके दिखाएँ। तब ये दम न हो पाया, तब ये दिखा न पाए। ये बात अवैज्ञानिक है, बिना तथ्य के है, बिना तर्क के है, ये केवल जिद है और जिद के आधार पर निर्णय नहीं हुआ करते हैं। निर्णय तर्क के आधार पर होंगे, वैज्ञानिकता के आधार पर होंगे, प्रमाणों के आधार पर होंगे और ईवीएम को टेम्पर करने का किसी प्रकार का कोई वैज्ञानिक प्रमाण अब तक Election कमीशन के सामने नहीं रखा जा सका है।
एक महत्वपूर्ण बात उन्होंने ये भी कही है कि उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की हार के पीछे बड़ा कारण है प्रश्न पत्र लीक होना। जितनी भी परीक्षाएँ सात साल में हुई हैं उनमें से सबके पेपर लीक हुए हैं और भाजपा इसीलिए हार रही है जिस जिस कारण पेपर लीक हो रहे हैं।
देखिए, प्रश्न पत्र का लीक होना निश्चित तौर पर एक गंभीर चुनौतीपूर्ण मुद्दा है, लेकिन प्रश्न पत्र लीक होने की घटनाएँ केवल उत्तर प्रदेश में नहीं हुई है। सत्रह से ज्यादा पेपर लीक राजस्थान में Congress की सरकार में हुए हैं और स्वयं अखिलेश यादव जी की सरकार में दर्जन भर से ज्यादा बार पेपर लीक हुए हैं। और पेपर लीक तो छोटी बात है, मैं उससे बड़ी बात कहता हूं, फाउंडेशन बिगाड़ने का काम मुलायम सिंह यादव जी की सरकार में किया, जब हाई स्कूल और इंटरमीडिएट की बोर्ड परीक्षाओं में संस्थागत तौर पर सरकार की ओर से इस बात की छूट दी गई कि नकल की जाए, और अखिलेश यादव तो बेशर्मी से सार्वजनिक सभाओं में इस बात के लिए अपील करते रहे कि थोड़ी मोड़ी नकल तो करने के लिए इजाजत होनी ही चाहिए। जिन्होंने सपुस्तकीय परीक्षाएं कराई हो, जिन्होंने उत्तर प्रदेश के विद्यार्थियों का फाउंडेशन खराब करने का काम किया हो, जिन्होंने नकल को एक उद्योग का दर्जा दे रखा हो, वो आज इस तरह की बात करते हैं। सूप बोले तो सूप, ये चलनी भी बोले जिसमें बहत्तर छेद। अखिलेश यादव जी को कोई नैतिक अधिकार नहीं है कि वो पेपर लीक पर बात करें। और भर्ती प्रक्रियाओं की किस प्रकार को ताक पर रख देने का काम अखिलेश यादव जी के शासनकाल में हुआ, जब चार बड़े भर्ती आयोगों के अध्यक्षों को हाईकोर्ट के आदेश से हटाना पड़ा। पूरे भर्ती आयोग पूरी तरह से करप्ट कर दिए थे। जाति के आधार पर, क्षेत्र के आधार पर, पैसे के आधार पर भर्ती उत्तर प्रदेश के युवाओं के भाग्य की एक नियति बन गई थी। ये उत्तर प्रदेश में आज हमने पारदर्शी भर्तियाँ की हैं, जहाँ कहीं कमियाँ हैं उन कमियों को ठीक करने का काम भी कर रहे हैं और पेपर लीक को लेकर के कठोर कानून बनाने का काम भी उत्तर प्रदेश की सरकार ने किया है।
आप तो कह रहे हैं हम पारदर्शी भर्तियाँ कर रहे हैं, लेकिन आपके एनडीए में ही सहयोगी दल है अपना दल, उनके नेताओं की ओर से पत्र जारी किए जाते हैं। खुद अनुप्रिया पटेल एक पत्र जारी करती हैं जिसमें लिखती हैं कि जो भर्तियां होती हैं वो पारदर्शी तरीके से नहीं हो रही हैं, संविदा पर भर्तियां इसलिए की जा रही हैं जिससे सरकार को स्थायी नौकरी न देना पड़े और उसमें आरक्षण का जो फॉर्मूला होता है उसको लागू ना करना पड़े। यानी सरकार आरक्षण लागू करने से परहेज करने के लिए ही संविदा पर भर्तियां कर रही है।
देखिए, लोकतंत्र में सबको अपनी बात कहने का अधिकार है। लोकतंत्र में कुछ लोगों के अपने राजनीतिक मजबूरियाँ भी होती हैं, कुछ शंकाएँ भी उठाई जाती हैं। सरकार की जिम्मेदारी है कि उन शंकाओं का निवारण करने का काम करे। सरकार ने इसका तथ्यात्मक रूप से जवाब दिया है। सरकार स्पष्ट तौर पर कह रही है कि कहीं किसी भी प्रकार की भर्ती में कोई आरक्षण का दुरुपयोग नहीं हुआ है। आरक्षण पूरी तरह से जैसे ही व्यवस्थाएं हैं संविधान के अनुरूप उसको लागू करने का काम किया है। बावजूद इसके अगर किसी की आपत्ति है तो उन आपत्तियों को लेकर के लोग कोर्ट भी गए हैं और कोर्ट ने समय समय पर निर्णय भी किए हैं।
दबी जबान से भारतीय जनता पार्टी के कई नेता ये भी कह रहे हैं कि हार के पीछे बड़ा कारण था कि जो कार्यकर्ता हैं, जो पदाधिकारी हैं, उनकी सुनवाई जिलों में नहीं होती है। अधिकारी, पुलिस के अधिकारी, थाना, तहसील, इनमें मनमानी जारी है।
देखिए, अगर कहीं किसी प्रकार की कोई शिकायत है तो सरकार के समक्ष सारी शिकायतें रखी जाती है। सरकार हर शिकायत का निराकरण करने का काम करती है। ये सरकार लोकतांत्रिक ढंग से चल रही है, कोई परिवार की प्राइवेट लिमिटेड कंपनी नहीं है, कोई किसी जाति के आधार पर चलने वाली सरकार नहीं है। ये सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास, इस मूल मंत्र पर काम करने वाली सरकार है। और कहीं अगर किसी प्रकार की कोई शिकायत है तो लोकतांत्रिक ढंग से उचित मंच पर उठाई जाती है और उसका समाधान भी होता है।
बहुत शुक्रिया से बात करने के लिए राकेश त्रिपाठी हैं। उनका दावा है कि सरकार लोकतांत्रिक तरीके से चल रही है, यदि किसी की कोई समस्या है तो सरकार के सामने लाए, जिसका निराकरण सरकार के स्तर से किया जाएगा। कैमरामैन प्रेम सिंह के साथ संजय त्रिपाठी, ABP News, लखनऊ।